अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to Rushda's kitchen. आप सब लोग कैसे हो? उम्मीद करते हैं अल्लाह के फजल करम से आप सब लोग खैरियत से ही होंगे। आज हम फिर नई रेसिपी के साथ हाजिर हैं। हम यहाँ पे मुंबई की फ़ेमस Bhajiya pav onion pakoda की रेसिपी आपसे शेयर कर रहे हैं। ये बिल्कुल बाहर जैसा हम क्रिस्पी खाते सेम उसी तरह से ही बनाएंगे। खाने में बहुत ही डिलीशियस लगते हैं। आप एक बार मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको इंशाल्लाह बहुत पसंद आएगी। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, आप हमारे चैनल को ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। अब हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ पे फोर मीडियम साइज़ प्याज को स्लाइसेस में कट कर लिए। पकौड़े को आप स्लाइसेस में ही कट कर लीजिएगा। हमने यहाँ पे थोड़ा सा स्प्रिंग अनियन ले लिया, आपके पास है तो डालें, नहीं है तो ना डालें। हमने वन कप बेसन ले लिए हैं, चने का आटा, हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, वन टीस्पून अक्खा ज़ीरा, वन टीस्पून चिली फ्लेक्स, तीन से चार हरी मिर्च चॉप करके रख दिए हैं, टेस्ट के हिसाब से नमक, एक टेबल स्पून में चावल का आटा लिया, इससे पकोड़े बहुत क्रिस्पी बनते हैं। एक कप हमने हरी धनिया ले लिए, वन फोर टी स्पून अदरक लहसुन, इससे ज़्यादा नहीं लीजिएगा, बस इतना ही हमें लेना है। अब हम प्याज में स्प्रिंग अनियन, ज़ीरा पाउडर, अक्खा ज़ीरा, चिली फ्लेक्स, हरी मिर्च, हरी धनिया, सारी चीज़ें हम एक एक करके डालते जाएंगे। हमने पाउडर और ज़ीरा अक्खा लिए हैं इसलिए कि इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। आप ज़रूर एक बार इस तरीके से बनाइएगा। नमक डाल के हम इसे हल्के हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। हमें ज़्यादा चूरना नहीं है, इसका पानी बहुत रिलीज़ होगा तो पकौड़े बिल्कुल नरम बनेंगे। अब हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें बेसन डालते जाएंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। याद रखें हमें ज़्यादा चूरना नहीं है, बस हल्के हल्के हाथों से इसलिए करना है कि जितने हम हल्के हाथों से करेंगे पानी कम निकलेगा तो ये क्रिस्पी अच्छे बनेंगे। हमने पूरा थोड़ा थोड़ा करके डाल दिया। अब चावल का आटा भी डाल देंगे। चावल के आटे से ये क्रिस्पी बहुत बनते हैं और बहुत देर तक ये क्रिस्पी ही रहते हैं। अब देख सकते हैं हमने पूरा बेसन और चावल का आटा भी डाल दिया। हमें इतना ही चाहिए, इससे ज़्यादा बेसन नहीं चाहिए, बस बाइंडिंग आ जाए इतना ही हमें चाहिए। अब हमने तेल को पहले से गर्म करके रख दिए थे। तेल भी चेक करके देखें अच्छे से गर्म हो गया। अब गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल स्लो करके पकौड़े डालते जाएंगे। जितने हमें कढ़ाई में रहेंगे हम उतने डाल देंगे। हमने यहाँ पे इसे डीप फ्राई करना है, इसलिए थोड़ा हम ज़्यादा तेल डाल के ही इसे पकौड़े बनाएंगे। जितने ज़्यादा तेल में बनेंगे उतने क्रिस्पी बहुत अच्छे बनते हैं। जब भी आप पकौड़ा बनाएंगे तो इसे फैला के डाल दीजिएगा, इसका कोई शेप नहीं होता। आप देख सकते हैं हम बाहर भी खाते तो कोई शेप नहीं रहता, और फैला के डालते हैं तो अंदर से भी क्रिस्पी हो जाते हैं।
इसलिए कभी भी इसे फैला के डाल दीजिएगा ताकि ये अच्छे से अंदर से भी क्रिस्पी हो जाए और बहुत देर तक ये क्रिस्पी रहते हैं। आप ध्यान दीजिएगा कि जब भी बनाएंगे तो इसे गोल करके नहीं डालेंगे, इसे फैला फैला के ही डालेंगे। जितना फैलते उतने अंदर से क्रिस्पी हो जाते हैं। अब हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल स्लो रख के इसे फ्राई कर लेंगे। जितने स्लो में फ्राई होते हैं उतने खाने में बहुत डिलीशियस लगते हैं। आप ज़रूर इस तरीके से बनाइएगा और मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि आपके पकौड़े कैसे बने। अब हम थोड़ी थोड़ी देर इसमें टर्न करते रहेंगे ताकि ये अच्छे से अंदर से भी फ्राई हो जाए और अंदर से भी क्रिस्पी बने। पकौड़े की रेसिपी तो हर कोई बना सकता है, ये तो बिल्कुल इजी होती है। बस इसमें ये ध्यान रखिएगा कि बाइंडिंग आने तक हम बेसन डालेंगे, ज़्यादा बेसन नहीं डालेंगे और इसे स्लो फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे और इसे फैला के डाल देंगे। तीन चीज़ें आप ज़रूर ध्यान रखिएगा और बनाइएगा। आपके इंशाल्लाह पकौड़े बहुत टेस्टी बनेंगे और बहुत देर तक क्रिस्पी भी रहेंगे। पकौड़े अच्छे से फ्राई हो रहे हैं, आप देख सकते हैं इसका गोल्डन कलर अच्छे से आ गया है। अब हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल स्लो करके इसे निकाल लेंगे। देख सकते हैं इतना ही हमें कलर चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं। ये ठंडे होते तो और थोड़ा डार्क कलर हो जाता है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और निकाल लेंगे। अब दूसरा बैच डालेंगे तो इसे बंद करके थोड़ी देर रखेंगे, दो से तीन मिनट, और फिर डाल देंगे। अब हम मिर्ची को बीच से स्लिट करके डाल दिए हैं। गैस की फ्लेम बिल्कुल हमने स्लो रखे हैं क्योंकि ये फास्ट गैस में उड़ते हैं। अब ये हो गए अच्छे से, हम थोड़ा फास्ट कर दिए हैं। फटाफट से इसे चला लेंगे और निकाल लेंगे। देख के आपको लग रहे हैं ना बिल्कुल बाहर जैसे, ये बाहर जैसे ही बहुत क्रिस्पी बनते हैं, खाने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। आप एक बार मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपके इंशाल्लाह पकौड़े बहुत अच्छे और क्रिस्पी बनेंगे। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। दुआओं में याद कीजिएगा। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।